गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम हिंदी ग्रामर पाठ्य पुस्तक से पाठ अठारह ASHUDDHI SHODHAN पाठ को पढ़ेंगे। ASHUDDHI SHODHAN का से तात्पर्य है अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके लिखना। शिष्य सावन का महीना पवन करे शोर, संगीत शिक्षक शोर नहीं बेटे शोर। गुरुजी ने शिष्य के अशुद्ध शब्द को शुद्ध किया क्योंकि वे व्याकरण जानते थे। व्याकरण हमें शब्दों को सही बोलने तथा लिखने की जानकारी देता है। तो बच्चों, व्याकरण हमें शब्दों को सही बोलना और लिखना सिखाता है। कभी-कभी हम कुछ शब्दों का गलत अशुद्ध बोलते हैं। कई बार क्षेत्रीय भाषा के प्रभाव के कारण या जल्दबाजी के कारण भी ऐसा होता है। तो बच्चों, क्षेत्रीय भाषा से तात्पर्य है हमारे आसपास के जगह पर या क्षेत्र में बोले जाने वाली भाषा के कारण भी जल्दबाजी में हम शब्दों को अशुद्ध बोलते हैं। व्याकरण के नियमों की सही जानकारी न होने के कारण भी वाक्य प्रयोग में अशुद्धियाँ हो जाती हैं। हिंदी भाषा की प्रमुख विशेषता यही है कि इसे जैसा बोला जाता है वैसा ही लिखा भी जाता है। अतः हमें अपने उच्चारण पर विशेष ध्यान देना चाहिए। शुद्ध वर्तनी और व्याकरण के नियमों का पालन करना चाहिए। अशुद्धियाँ दो प्रकार की होती है। तो बच्चों, अशुद्धियाँ दो प्रकार की होती है। पहली है शब्दों में वर्तनी संबंधी, वर्तनी संबंधी यानी बोलने संबंधी, उच्चारण संबंधी अशुद्धियाँ। दूसरी है वाक्यों में व्याकरण संबंधी। तो बच्चों, यहाँ नीचे हम कुछ अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके लिखेंगे। देखिए, अशुद्ध और शुद्ध शब्द। पहला है चाहिए, चाहिए का शुद्ध करके हम लिखेंगे चाहिए। दूसरा है त्योहार, तो इसे हम शुद्ध करके लिखेंगे त्योहार। तीसरा है झूठ, तो इसके जगह टे की जगह इसमें आएगा झूठ। चौथा है गुरु, तो इसका हम लिखेंगे गुरु। पांचवा है ऋतु का ऋतु। छठा है साप्ताहिक, साप्ताहिक का हम शुद्ध करके लिखेंगे साप्ताहिक। फिर है सेवेंथ, सातवां परीक्षा का परीक्षा। आठवां का तिथि का तिथि। नौवां है बहुत का बहुत। दसवां है दूध का दूध। फिर है प्रथम का प्रथम, जैसा का जैसा। कवि अशुद्ध शब्द है, शुद्ध करके लिखेंगे कवि। चिन्ह का चिन्ह, गांव का गांव, विद्यालय का विद्यालय और गृह कार्य का गृह कार्य। अशुद्ध और शुद्ध शब्द एक, एक का लिखेंगे हम एक। ज्ञान का ज्ञान, प्रशंसा का प्रशंसा, विशेष का विशेष, मूर्ख का मूर्ख, कोस, कोशिश का कोशिश, दांत का दांत दांत। वाक्य संबंधी अशुद्धियाँ। तो बच्चों, कुछ वाक्य संबंधी अशुद्धियाँ भी होती है। देखिए, अशुद्ध वाक्य में पहला है, हम तीन भाई हूँ तो इसे हम शुद्ध करके लिखेंगे, हम तीन भाई हैं। दूसरा है, उसने खाना खा लिए, इसे शुद्ध करके लिखेंगे, उसने खाना खा लिया। तीसरा है, वे चला गया तो इसे शुद्ध करके हम लिखेंगे, वह चला गया। चौथा है, दस रुपया में क्या आएगा तो इसे शुद्ध करके हम लिखेंगे, दस रुपये में क्या आएगा। पांचवा है, मेरे को नहीं पता तो हम इसे शुद्ध कर लिखेंगे, मुझे नहीं पता। छठा है, वह सोमवार के दिन जाएगा तो हम इसे शुद्ध करके लिखेंगे, वह सोमवार को जाएगा। फिर है सातवां, आप लोग क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हो तो हम शुद्ध करके लिखेंगे, आप लोग क्या कर रहे हैं। आठवां है, मैंने तुमसे बात नहीं करना तो इसे हम शुद्ध करके लिखेंगे, मुझे तुमसे बात नहीं करनी। फिर है नवा, पेड़ पे चिड़िया बैठी है तो इसे हम शुद्ध करके लिखेंगे, पेड़ पर चिड़िया बैठी है। दसवां है, पापा को गर्म करके दूध दो तो इसको वाक्य को शुद्ध करके बनाएंगे, पापा को दूध गर्म करके दो। तो ये थी बच्चों वाक्य संबंधी अशुद्धियाँ। हमने क्या जाना, तो हमने इस पाठ में क्या पढ़ा, तो अशुद्धियाँ दो प्रकार की होती है, शब्दों में वर्तनी संबंधी यानी शब्दों में उच्चारण संबंधी अशुद्धियाँ और वाक्यों में व्याकरण संबंधी अशुद्धियाँ। सही उच्चारण और व्याकरण के नियमों का पालन करने से शब्दों और वाक्यों में होने वाली अशुद्धियों को बच्चों रोका जा सकता है। तो बच्चों, इस पाठ में हमने शब्द यानी वर्तनी संबंधी और वाक्य वाक्यों में व्याकरण संबंधी दो प्रकार की अशुद्धियों को पढ़ा और हमने जाना कि अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करके हम किस तरह से लिख सकते हैं और सही उच्चारण व व्याकरण के नियमों का पालन करने से हम शब्दों और वाक्यों में होने वाली अशुद्धियों को रोक सकते हैं। तो बच्चों, इस पाठ को आप पढ़िए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।